जिन्होंने दिल्ली को लंदन और पेरिस बनाने की बात की थी, आज वो सुल्तान केजरीवाल केवल अपने शीश महल को बना पाए हैं, इसका जवाब देते नहीं हैं, लोकपाल ला नहीं पाए और अभी भ्रष्टाचारियों को कट्टर ईमानदार कहकर बचा रहे हैं।
केजरीवाल ने जो राजस्थान के लिए भी उन्होंने कहा है कि कांग्रेस और BJP दोनों करप्शन के अंदर हैं, दोनों पार्टियों को उन्होंने वहां पे भी टारगेट।
देखिए, arvind kejriwal जी को बताना चाहिए कि राजस्थान, दिल्ली में कुश्ती और पटना में दोस्ती, ये किस प्रकार का फॉर्मूला है। यदि राजस्थान में कोई भ्रष्ट है, यदि कोई दिल्ली में निकम्मा है, यदि कोई पंजाब में हराने लायक है, तो पटना में गले मिलने लायक वो कैसे बन जाता है। और कांग्रेस पार्टी को भी बताना होगा कि राजस्थान में तो आप उनके बावन करोड़ के शीश महल को देख लेते हो, दिल्ली में तो आप सिसोदिया के गिरफ्तार होने पर नाचने लगते हो, परंतु पटना में उनके साथ संविधान और देश बचाने के कार्य में लग जाते हो। ये मैं कहूँगा कि अवसरवाद और दोहरे मापदंड का अगर कोई चित्र बनाना हो तो उसमें aam aadmi party और कांग्रेस पार्टी के चेहरे को चिपका देना चाहिए।
यूनियन मिनिस्टर स्मृति ईरानी का कहना है कि केजरीवाल अगर दिल्ली के लोगों से प्यार करते हैं तो आयुष्मान भारत जो वो है स्कीम है उसे क्यों नहीं दिल्ली के लोगों को मिला।
देखिए, arvind kejriwal ने पिछले नौ वर्षों में केवल अपने और अपने मंत्रियों का ख्याल किया है। अगर दिल्ली वासियों का ख्याल करते तो आज जो पचास करोड़ लोगों को पाँच लाख रुपए का मेडिकल कवर आयुष्मान भारत के तहत मिलता है, जो प्रधानमंत्री जी की एक योजना है, वो उसको दिल्ली में भी लागू करते, परंतु दिल्ली वासियों को इससे वंचित रखा गया। दिल्ली वासियों को स्वास्थ्य सेवाओं के नाम पर कुछ एकाध मोहल्ला क्लिनिक दिए गए, जिसमें कि ज़्यादातर तो ना कोई दवाइयाँ मिलती है, ना वहाँ पर कोई अच्छा ट्रीटमेंट मिलता है, और वहाँ पर किस प्रकार की अव्यवस्था रहती है, किस प्रकार का भ्रष्टाचार होता है, वो हमने बार-बार दिखाया है। सिर्फ और सिर्फ अपने मंत्रियों का इलाज निजी अस्पतालों में कराते हैं, परंतु दिल्ली की जनता के लिए आज तक उन्होंने कोई सेवा सुविधा नहीं दी और प्रधानमंत्री की भी सेवाओं को, सुविधाओं को रोकने का काम दिल्ली सरकार करती है।
गुरदासपुर के दौरे पे थे, जिसके दौरान उन्होंने कहा है कि भगवंत मान के लिए, arvind kejriwal के लिए टाइम है, पर पंजाब के लिए टाइम नहीं है।
देखिए, जिस प्रकार से जब भी केजरीवाल जी को किसी भी देश के कोने में जाना होता है तो भगवंत मान जी पंजाब का सारा कामकाज छोड़कर पंजाब सरकार का प्लेन लेकर उनके साथ चले जाते हैं। मानो वो सीएम कम और पता नहीं पर्सनल उनके पायलट की तरह ज़्यादा काम करते हैं। पता नहीं ऐसा क्यों लगता है कि बार-बार केजरीवाल जी को आवश्यकता भगवंत मान जी की क्यों पड़ती है इधर से उधर जाने की। और इस चक्कर में जिस प्रकार से पंजाब की कानून व्यवस्था चरमराई हुई है, आज पंजाब का डेटा उठाकर देखिए, आए दिन कोई ना कोई क्रिमिनल घटना होती है।
माफियाओं को, क्रिमिनल गैंग्स को खुली छूट मिली है, रेडिकल एलिमेंट्स को खुली छूट मिली है। सिद्धू मूसेवाला की जिस प्रकार से हत्या की गई, किस प्रकार से दिन दहाड़े गोलियां चलाकर लोगों को मार दिया गया।